लूपिंग जब किसी प्रोग्राम में कथनों के किसी समू का पालन कई बार किया जाता है तो उसे लूपिंग कहा जाता है इसे ठीक से समझनी के लिए निमनलिकित प्रोग्राम पर ध्यान दीजिए यह प्रोग्राम 12 का पहाड़ा छापता है इसमें पहाड़े का क्रम बनाने के लिए 4K का प्रियोग किया गया है प्रारंभ में के का मान एक रखा गया है कथन 30 में पहाड़े की पहली संख्या छापी जाती है और अगले ही कथन में के का मान एक बढ़ा दिया जाता है जिससे संख्या का मान दो हो जाता है लाइन संख्या 50 के इफ कथन में ये जाच की गई कि केक आमान 10 से कम या बराबर है की नहीं यदि है तो कंट्रोल वापस कथन संख्या 30 पर आ जाता है यहाँ पहाड़े की अगली संख्या छापी जाती है तथा केक आमान फिर एक से बढ़ा दिया जाता है पहाड़ा छापना और केक आमान बढ़ाना तब तक चलता रहता है जब तक केक आमान 10 से ज्यादा नहीं हो जाता केक आमान 11 होते ही इफ कथन की शर्थ असत्य हो जाती है और कंट्रोल अगली कथन अर्थात एंड कथन पर आ जाता है उपर के उधारन में कथन संख्या 30 से कथन संख्या 50 तक के कथन बार बार पालित किये जाते हैं इससे एक लूप बन जाता है इस लूप में 4K कामान 1 से 10 तक बदलता है यहाँ looping, looping variable है यहाँ if कथन का प्रयोग करके एक साधारन लूप बनाया गया है आप if कथन का प्रयोग करके सभी प्रकार के लूप बना सकते हैं बेसिक में साधरन लूप बनाने के लिए प्राया for-next कथनों का प्रयोग किया जाता है for-next कथन for-next कथनों का प्रयोग लूप बनाने के लिए किया जाता है इन में for कथन लूप का पहला और next कथन लूप का अंतिम कथन होता है इन कथनों के बीच कितने भी कथन हो सकते हैं उदहारन के लिए उपर के प्रोग्राम को हम for-next कथनों का प्रयोग करके निम्न प्रकार सरलता से लिख सकते हैं 10 रैम, this prints first 10 multiples of 12 24K is equal to 1 to 10 30 prints 12 गुना K 40 next K 50 end यहां लाइन संख्या 20 के 4 कथन का आर्थ है कि 4K लूपिंग चर है जिसका मान एक से प्रारम होकर क्रमशे बढ़ता हुआ 10 पहुचता है इसका आर्थ यह भी है कि लूप के कथनों का पालन K प्रतैक मान के साथ एक एक बार किया जाता है इसके बाद लूप समाप्थ हो जाता है वास्तों में प्रतैक बार लूप के कथनों का पालन करते हुए जब कंट्रोल next कथन पर आ जाता है तब ही लूपिंग चर का मान बढ़ाया जाता है और यह जाज की जाती है कि उसका मान अपने अधिक्तम मान से अधिक तो नहीं हो गया ऐसा होते ही लूप समाप्थ हो जाता है और कंट्रोल लूप से बाहर निकल जाता है फौर कथन में लूपिंग चर के प्रारंभिक और अंतिम मान संख्यात्मक चर भी हो सकते है बेसिक में 4-next कथनों का प्रयोग करके लूप बनाते समय ये सालधानी रखनी होती है कि कंट्रोल लूप में केवल उसके पहले कथन से अंदर जाना चाहिए यद्देपी वह लूप पुरा होने से पहले ही कंट्रोल लूप के किसी भी कथन से बाहर निकल सकता है उदहारन हम एक ऐसा प्रोग्राम लिखना चाहते हैं जो 8 संख्याओं को पढ़ कर इन्हें जोडते हैं यहाँ पर पढ़ी जाने वाली संख्याओं की गिंती हमें पहले से मालूम है इसलिए हम एक ऐसा लूप बनाएंगे जो 8 बार दोहराय जाता है इसके लिए हम एक लूपिंग चर लेंगे जिसके मान एक से 8 तक रखेंगे इसके साथ ही हम योग के लिए भी एक चर बनाएंगे जिसका मान शुरू में शुन्ने होगा अब लूप के अंदर हम एक बार एक संख्या पढ़ेंगे और उसे योग वाले चर में जोडते जाएंगे लूप पूरा होने तक सभी संख्याओं का योग हमें प्राप्थ हो जाएगा इसके लिए प्रोग्राम निम्न प्रकार लिखा जा सकता है 10 RAM this reads 8 numbers and finds their sum 20 let's is equal to 0, 30 for 1 is equal to 1 to 8 40 input double inverted comma give number colon double inverted comma single inverted comma n 50 let's is equal to s plus n 60 next one 70 print double inverted comma sum is double inverted comma single s 80 end यहाँ एक लूपिंग चर है s योग का चर है और n पढ़ी जाने वाली संख्याओं का चर है line संख्या 50 के कथन let s is equal to s plus n inverted comma का अर्थ है कि संख्या n का योग s में जोड़ कर s का नया मान निकाला जाएगा 6 कथनों का आर्थ आप स्वयम समझ सकते है